दोस्तों अक्सर आपने सुना होगा, रोज मर्रा की लाइफ में जो हम उठते बैठते हैं दोस्तों के बीच में, तो अक्सर बात एक शब्द का इस्तमाल किया जाता है, कुर्की करना, मतलब किसी भी चीज़ को प्रॉपर्टी को कुर्क कर देना, आपने बहुत कम देखा रियली में ऐसा होता हुआ, पर हाँ हमारे देश के कानून में कुर्की करने का प्रावधान जरूर है, साथ में ही कब प्रॉक्लमेशन बन जाता है, कब प्रॉक्लेम्ड ओफेंडर गोशित हो जाता है, मतलब भगोड़ा गोशित हो जाता है, कोई भी व्यक्ति, जो कब होता है, सम्मन का बाता है, वारेंट रायल हम किसे बोलते हैं, या फिर अगर किसी को प्रॉक्लेम्ड अगर गोशित कर दिया गया, तो क्या उसके बाद बेल होती है, और अगर किसी को भगोड़ा कोशित कर दिया, उसके बाद पुलिस में अरेस्ट कर लिया, अरेस्ट क गए किसी भी एरपोर्ट में हम आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा वो हम किसी और टॉपिक में लेंगे पर आज अपनी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में जाता कुछ जानने के दोस्तों बरे रहे हैं हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों सागत करता हूँ आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है जैसा आप सभी जानते हैं हम इसी तरह की लीडियो आपके लेकर आते हैं और आपको बनाते हैं कानूनी जानका दोस्तो जाने अन जाने में अक्सर लोगों से गलतियां हो जाती हैं गलतियां हो जाती हैं उन्हीं गलतियों का बहुत बड़ा खामियाजा उनको भुगतना पड़ता है ये गलतिया कई बार वकील साहब की जरीए हो जाती है कई बार आपकी नासमझी से होती है कई बार आपकी फाल्तुक की जो इंटेलिजेंसी होती है वहां गलतिया हो जाती है जो चीज आपको आती नहीं बहुत अच्छे से उस पर ज़ादा action लेने की जरूरत भी नहीं है दोस्त अगर आप आई है पहली बार हमारे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं हमारी इस वीडियो को मैं request करना चाहूँँगा अभी हमारे चैनल को subscribe करें साथ में लगा बला ऐकन जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की जो प्रैक्टिकल जो वीडियो लेकर आते हैं court में क्या चलता है प्रैक्टिकल ही बताते हैं जो हमारे personal experiences हैं उनको आप उसाँ share करते हैं यह सब experiences आप तक पोच सके और आप अपने आपको जानकर बना सकें कोई भी case कहीं भी किसी के नाम पर जब दर्ज होता है FIR में नाम आता है आप भागना शुरू कर देते हैं anticipatory bail लगाते हैं anticipatory bail नहीं मिलती है पर फिर भी अपने आपको surrender नहीं करते हैं या बचते हैं कानून से या फिर किसी भी मामली से आपका नाम आया या फिर आप अभी jail से बाहर आए आपने court की जो dates हैं उनको follow जग से नहीं किया court की जो dates आती हैं उस पर जागे present आप नहीं हुए और court की proceeding को ठीक से आपने follow नहीं किया आप फरार है वहाँ पर आपके again सम्मन भी हुआ warrant भी हुआ और फिर भी आप सामने नहीं आए कैसे चलती है प्रोसेडिंग पहले आप यह समझेए इसको करने के लिए पहले basically तीन main points को आपको समझना बहुत जरूरी है सबसे पहले होता है सम्मन किसी के लिए भी अगर मान लीजिए कि आज आपकी bail हो गई आप बहार है दो चार मेंने आप जेल काट के आए है आप बहार है और अब court की proceeding शुरू होती है यहां आपको सम्मन किया जाता है क्योंकि आप गई नहीं है सम्मन आपके पास आया पर आप फिर भी court नहीं जाते है अगला स्टेप क्या होगा आपके अगेंस्ट वारंट कर दिये जाएंगे वारंट कर दिये जाएंगे पुलिस आपको पकड़ने के लिए आएगी आपकी घर पे आएगी आजपडोस आएगी पुछ ताच करेगी पर आप नहीं मिलेंगे पुलिस जाएगी वापस अपनी एक रिपोर्ट लगाएगी जो साहब उसी रिपोर्ट को अपने I.O. साहब के जरीए उस रिपोर्ट को पेश करवाते हैं और बोलते हैं कि ये आदमी भगोड़ा हो चुका है भाग चुका है या फिर किसी भी तरह से कानून की जो प्रोसेडिंग्स है उनसे बच रहा है पर ये स प्रोक्लेम एक इशू कर दिया जाता है कि उसके अगेंस्ट है और इसकी तामिल की जाती है होता क्या है जाते है पुलिस वाले जाने के बाद में उसी के घर के सामने जाकर चस्पा कर देते हैं चस्पा मतलब क्या एक वो लेटर जो पूरा कोट से बनकर आया है वो व्यक्त किस अपराद में भागा हुआ है किस अपराद में उसके जरूरत है और कब आके तलब करना है उसको तीस दिन का ये टाइम होता है तीस दिन का टाइम कब से काउंट होता है तीस दिन का टाइम काउंट होता है जब से वो प्रोकलेम करते है जब से उसको वो चीज़ जैसे मान अब आप बोलते हैं कि सर अगर हम प्रजेंट हुए जाकर उस डेट पर तो क्या होगा यहाँ पर दो चीज़े होंगी अब दोस्तों यहाँ सवाल आता है अक्सर हमसे लोग बोलते हैं सर 82 तो हो गया अब उसके बाद हम लोग क्या करें प्रॉब्लम है एंटिसेपेटरी बेल लगाई थी तो हाई कोट जाईए हाई कोट तक ही आप गये थे सुप्रीम कोट जाईए जाईए एंटिसेपेटरी बेल लगाईए अपनी बात को बहुत अच्छे से परजेंट कीजिए आपको एंटिसेपेटरी बेल बिल्कुल मिल सकती है क्योंकि 30 डेस का जो टाइम अभ इसको चैलेंज कर सकते हो जाके बोलिए कि मेरे अगेंस जो ये 82 की प्रोसेडिंग की गई है वो गलत है क्योंकि गलत करने के लिए दो चीज़े आपके पास होनी चाहिए पहला तो वैलिडिटी चेक करेंगे उसकी कि वैलिड कब से कब तक है या किस डेट को था किस डेट क रहे होते हैं भाग रहे होते हैं कोट की प्रोसेडिंग को आप किसी तरह से जोइझ करना नहीं चाहते हैं और आप जानते हैं कि अगर मैं जोइझ करने कोशिश करूँगा कोट जाऊंगा तो पोलीस मुझ 아reste कर लेगी और हर व्यक्ति अपने उस 아reste से बचता है और वैसे इसे हिपेटरी बेल अगर आप अपलाई कर रहे है soll रहे हैं सेशन कोड तक ही लोग रुक जाते हैं अगर फिर भी बेलना रहे और लगता है को this series कोड नहीं मिले 86, यहां तक आप पढ़ोगे, सब कुछ mention है, कुर्की कब होगी, कैसे होगी, कैसे आप, कुर्की की जो property है, उसको बचा पाएंगे, जो कुर्की किस तरह से होती है, कुर्की का मतलब यह होता है, कोई भी आपकी जो संपत्ती है, जो property है, उसको सरकार अपने कबजे में ले ले ना, बहुत-बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, तो 82 अगर हो रहा है, तो 30 days का time count करें, उससे पहले-पहले anticipatory bail लेने की कोशिश करें, और फिर भी ना हो, तो दूसरी remedies जो मैं आपको बता रहा हूँ, उन remedies के साथ भी आप जा सकते हैं, तो पहले तो आप कोशिश यही करें कि 82 की proceeding जब शुरू ही है, तभी आप कोई ना कोई remedy का इस्तमाल कर लें, अपने anticipatory bail ले लें, surrender हो जाएं, या फिर जो 82 की proceeding होई है, उसको आप challenge कर दें, अगर आप ऐसा तेनोंबे से कुछ भी करते हैं, कहीं से भी relief मिलता है, तो बहुत आसान हो जाएगा, पर मै आपको बता दो, एक बार proclaimed, अगर आप घोशित हो गए, पुलिस आपको पकड़ लेती है, भगोड़े होने के उस period में, और आपको पुलिस ने पकड़ लिया, और आप फिर उसके बाद जब भी bail लाएंगे, तभी पुलिस यही question raise करती है, यही objection raise करती है, कि भगोड़ा थ आया है, पहले वीडियो बनाई थी, कि बेलेबल वारेंट और नॉन बेलेबल वारेंट कैसे होते है, कैसे कटवाए जाते है, साथ में सम्मन आया, सम्मन के आते ही आप जाए, कोड़ जाए, कोड़ की proceeding को आप फॉलो करें, problem है, आपको डर लगता है, या कोई बी ऐसा आप पॉलो में पुलिस को वारेंट की जरुवती नहीं है, आपको रेस्ट करने के लिए, वो कोई जाकर कोड़ सी जाकर वारेंट नहीं लेगी आपको रेस्ट करने के लिए, वो ऐसे ही आपको रेस्ट कर लेगी, पर बहतर है कि अगर ऐसी मामला को जाके बढ़ता है, तो जल स जल्द रेमेडियस का इस्तमाल करें कि बहुत सारे लोग अपने हिंदुस्तान में अपने कानूनी अधिकार को ना जानने की वज़ा से भी जेल जाते हैं और बहुत-बहुत महिनों तक उन्हें जेल काटनी पड़ती है कोई भी किसी तरह का सवाल है आपके दिल में किसी तरह के सवाला पुछ चाते हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें हमें वट्सेप करें हमारे किसी तरह की मदब के लिए और दोस्तों अच्छा लगा हूँ आज का वीडियो हमारे वीडियो को जादे जादा अपने दोस्तों परीजिन परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अ अच्छा लगा हूँ आज का वीडियो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले साथ में लगा बेल एकन जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की लीगल एवर्नेस की वीडियो हम आपके लेकर आ सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्त दोस्तिन निवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रने के लिए